तो स्टूडेंट्स, आज हम बात करने वाले हैं Angular Measurements की। क्या होता है, इसका क्या मतलब है, कैसे इससे मेजरमेंट करते हैं, क्या बेनिफिट्स हैं, क्या क्या एंशिएंट टाइम पे क्या इसका यूज करते थे, मॉडर्न डेज में कैसे इसको यूज कर रहे हैं। तो सबसे पहले जो हमारा एंशिएंट टाइम से हम स्टार्ट करते हैं। जो एंशिएंट टाइम का मतलब होता है पुराने समय पे, जब टेक्नोलॉजी डेवलप नहीं थी, लोगों के पास बहुत संसाधन नहीं थे, बहुत बेसिक टेक्निक्स और टूल्स का यूज हमारे अवेलेबल था और उन्हीं के बारे में हमारे पास जानकारी भी थी। तो सबसे पहले जो हमारा एंशिएंट टाइम है, प्राचीन समय में जो Angular Measurement का उपयोग हुआ करता था वो केवल और केवल ट्रैवलिंग के लिए लिमिटेड था और डायरेक्शन या दिशा ज्ञात करने के लिए। उस समय पे लोग, अ, जो दिशा के ज्ञान से ही अपना रास्ता तय करते थे कि कौन किसके दक्षिण में है, कौन किसके उत्तर में है और किस पॉइंट से किधर दक्षिण है, किधर उत्तर है। तो इसको जानने के लिए <clears throat> लोग Angular Measurement का या दिशा का ज्ञान रखते थे। उस समय के जो नाविक होते थे, जब समुद्र में तूफान या लहरें उठती थीं, जब हाई टाइड्स रहता था, तूफान आता था समुद्र के अंदर, तो कई बार जो उनके नावें होती थी, जो उनकी बोट्स होते थे, अपनी दिशा भटक जाते थे। तो उस समय वो कंपास के ऊपर भरोसा करते थे। वो उस समय वो कंपास के ऊपर भरोसा करते थे अपना डिजायर्ड डायरेक्शन प्राप्त करने के लिए। कंपास पर भरोसा क्यों करते थे? क्योंकि कंपास के जरिए ही उनको डायरेक्शन मिल पाते थे कि किधर नॉर्थ है, किधर साउथ है, किधर ईस्ट है, किधर वेस्ट है। और आज के समय में जो कि सटीक Angular Measurement हेल्प करता है navigation of ships and aeroplanes, यानी हवाई जहाज और समुद्री जहाज हैं, इनके नेविगेशन मतलब परिचालन में जो है, जो हमारा आज का जो प्रिसाइज Angular Measurement है, यानी बहुत ही एक्यूरेट मेजरमेंट है, वो हेल्प करता है। इसकी सहायता से जो है शिप्स और एरोप्लेन्स बिना किसी झंझट के, बिना किसी व्यवधान के, बिना किसी क्रैश के, बिना किसी, अ, अ, जो आपका बाधा के आराम से फ्रीली वो है नेविगेट कर सकते हैं और उनको रास्ता जानने की कोई ज़रूरत नहीं रहती है। इजीली वो सर्टेन एंगल्स पे मेजर करके अपने आप को चलते रहते हैं। आजकल जो हमारा लैंड सर्वे है, एस्ट्रोनॉमी मतलब जो हमारे अंतरिक्ष विज्ञान है, उसमें for computer distance between two stars and planes planets, यानी जो ग्रहों के बीच और तारों के बीच की दूरी है और उनकी जो है पोजिशनिंग ऑफ फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स, यानी उड़ते हुए, जैसे आपका हवाई जहाज हो गया, ड्रोन्स हो गए, मिसाइल्स हो गए, ठीक है, कोई भी फ्लाइंग ऑब्जेक्ट हमारा है, हेलीकॉप्टर हो गया, इन सब की पोजीशन जो है, पोजीशन ज्ञात करने और उनकी दूरी को आइडेंटिफाई करने के लिए हम Angular Measurements का उपयोग करते हैं। तो एंगल मेजरिंग डिवाइसेस हमारे पास क्या-क्या हैं? तो हमारे पास जो वेरियस एंगल मेजरिंग डिवाइसेस हैं, जैसे आपका प्रोटेक्टर्स हो गए, एंगल गेजेस हो गए, यूनिवर्सल प्रोटेक्टर्स हो गए, कॉम्बिनेशन सेट्स हो गए, प्रोटेक्टर्स हेड्स हो गए, साइन बार, टी बेवेल्स। तो ये सारे हमारे सात जो हैं वो एंगल मेजर मेजरिंग डिवाइसेस हैं। इनमें हम एक एक करके इनके बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन लेंगे और थोड़ी सी चीज़ें पढ़ेंगे आगे के स्लाइड्स में। Subsequently we will discuss how will we will use and what is the working principle, what are the various application and how it can be used in, uh, angle measurements. So carry on. First we have to know the b-, m-, uh, most basic and basic angle measuring device, which is known as protractors. Protractors जिनको आप, अ, सामान्य बोलचाल की भाषा में चांदा भी कहते हैं। ये सिंपल इंग्लिश के डी टाइप का, डी लेटर के टाइप का होता है, जिससे आपकी मार्किंग बनी होती है। इसमें आपको इस पर्टिकुलर चांदे में, इस पर्टिकुलर प्रोटेक्टर में आपको जीरो से लेके एक एंड से स्टार्ट है 180 डिग्री तक आपका एंगल मिलेगा, दूसरे एंड से जीरो से स्टार्ट होके 180 डिग्री तक। बीच में 90 आता है आपका, 90 मतलब राइट एंगल यानी समकोण पे 90 आता है। तो ये सबसे कॉमन है जो कि डिवाइसेस को कैलिब्रेट करने में या एंगल को नापने में काम आता है ड्राइंग के अंदर। जब हम इंजीनियरिंग ड्राइंग, बेसिक ड्राइंग या कुछ पढ़ते हैं तो उसको पढ़ने के लिए हमें एंगल जो मेजरमेंट करना होता है, हम मोस्टली इसी प्रोटेक्टर का उपयोग करते हैं, इसी चांदे का उपयोग करके हम एंगल नापने का कोशिश करते हैं कि कितना एंगल बन रहा है, और बेसिक इन्फॉर्मेशन सबसे आसानी से इससे ले सकते हैं।